नमस्कार दोस्तों, चलिए दोस्त आज बात करने वाले हैं Flatubust कैप्सूल के बारे में। ठीक है दोस्त, ये किसके लिए होता है, कैसे प्रयोग करते हैं, क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है, सब कुछ बताएँगे आपको। लेकिन आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपको यह सब जानकारी नहीं मिल पाएगी। ठीक है दोस्त, ये देखिए Flatubust कैप्सूल है और इसमें साल्ट क्या है, simethicone साल्ट है इसका। ये मैनकाइंड कंपनी की दवा है और आपको बताते हैं किसके लिए फ़ायदा करता है। ठीक है दोस्त, ये देखिए पेट में अगर आपके अल्सर हो तो उसके लिए फ़ायदा करता है। ठीक है दोस्त, चलिए अब आपको मैं बताऊंगा पेट का अल्सर क्या होता है। ठीक है दोस्त, पेप्टिक अल्सर को हम गैस्ट्रिक अल्सर के नाम से भी जानते हैं। ये एक तरह के हमारे पेट के भीतर परत में संक्रमित घाव होते हैं। पेट में आंत के बाहरी हिस्से में भी ये अल्सर संक्रमित हो सकते हैं। इस तरह के अल्सर को डुओडेनल अल्सर भी कहते हैं। पेट के अल्सर और डुओडेनल अल्सर दोनों को पेप्टिक अल्सर भी कह सकते हैं। ठीक है दोस्त, अब आपको बताते हैं कि ये पेट में अल्सर के लक्षण क्या हैं। ठीक है दोस्त, जैसे अल्सर का दर्द आमतौर पर पेट के ऊपरी मध्य भागों में होता है। यह दर्द नाभि के ऊपर और छाती के नीचे होता है। अल्सर की वजह से पेट में जलन, दांत काटने जैसा दर्द, ये दर्द हमारे पीछे के हिस्से में भी हो सकता है। आमतौर पर पेट में दर्द तब होता है जब खाना खाने के कई घंटे बाद तक हमारा पेट खाली रहता है। खास करके रात में सुबह के समय यह दर्द ज़्यादा प्रभावी होता है। अल्सर के दौरान होने वाले दर्द कुछ मिनटों से लेकर कई घंटों तक जारी रह सकते हैं। अल्सर के दर्द में भोजन, एंटासिड या उल्टी से राहत मिल सकती है। अब आपको बताते हैं अल्सर किसके कारण हो सकता है। ठीक है दोस्त, जैसे रोगी के परिवार में पहले किसी को अल्सर हुआ हो, पचास साल से अधिक उम्र होने पर, शराब का सेवन करने पर, तंबाकू का सेवन, तनाव, मसालेदार भोजन, लीवर, किडनी, फेफड़े से संबंधित बीमारी से ग्रसित होने पर यह अल्सर हो सकता है। ठीक है दोस्त, चलिए अब आपको बताते हैं यह और यह किसके लिए फ़ायदा करता है। ठीक है दोस्त, ये देखिए वीपीटी शोथ।
दोस्त आपको बताते हैं वीपीटी शोथ क्या है। कोलोनिक डाइवर्टिकुलाइटिस जठरांत्र पथ से संबंधित रोग। इस स्थिति में पाचन प्रणाली में छोटे छोटे थैलियां बनने लगती हैं, जिन्हें डाइवर्टिकुला कहा जाता है। अधिकतर मामले में छोटे छोटे थैलियां बड़ी आंत में विकसित होती हैं और इनमें सूजन आने पर वीपीटी शोथ रोग विकसित हो जाता है। बैक्टीरिया आदि के कारण इन्फेक्शन होने पर विकसित होने वाली समस्याएं को भी कोलोनिक डाइवर्टिकुलाइटिस विकसित हो सकता है। अधिकतर मामले में देखा गया है यह रोग विशेष रूप से 40 साल के उम्र के बाद विकसित होता है। बीसवीं शताब्दी से पहले यह एक दुर्लभ रोग था, लेकिन समय के साथ साथ इसके मामले भी अधिक देखे गए हैं।
आजकल पश्चिमी देशों के कई हिस्सों में यह रोग काफ़ी आम हो गया है। यदि कोलोनिक डाइवर्टिकुलाइटिस का समय पर इलाज न किया जाए तो यह स्वास्थ्य को गंभीर रूप से प्रभावित कर सकते हैं। ठीक है दोस्त, चलिए अब आपको बताते हैं कि वीपीटी शोथ के लक्षण क्या हैं। पेट में दर्द, पेट फूलना, दस्त, कब्ज, पेट में लगातार तेज दर्द उठना, जी मचलना और उल्टी, बुखार, ठंड लगना, मल में खून आना, मलाशय से खून आना आदि इसके कुछ लक्षण हैं। ठीक है, तो चलिए अब आपको बताते हैं बीपीटी शोथ किसके कारण हो सकता है। ठीक है दोस्त, ये देखिए आहार में फाइबर की मात्रा होना, आनुवंशिक मोटापा, व्यायाम की कमी, धूम्रपान, इन सभी कारणों की वजह से आपको हो सकता है। ठीक है दोस्त, चलिए अब आपको हम बताते हैं। अब देखिए ये और किसके लिए फ़ायदा करता है। ये देखिए पेट में अगर गैस हो तो उसके लिए फ़ायदा करता है। पेट में गैस क्या है, आमतौर पर सब लोग पेट में गैस को जानते हैं, लेकिन थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा। पेट में गैस यानी कि पेट या आंतों की गैस और पेट फूलने के रूप में भी परिभाषित किया जाता है। यह एक अपशिष्ट गैस होती है जो पाचन के दौरान बनती है और गैस आमतौर पर गुदा से होते हुए कई बार गंध और आवाज़ के साथ बाहर निकलती है। पेट में अधिक गैस कई बार हवा निगल लेने के कारण होती है। इसके अलावा बिना पचे हुए खाद्य पदार्थ का निकलना। ये देखिए गर्ड के लिए फ़ायदा करता है, उदार शूल के लिए फ़ायदा करता है, प्रेगनेंसी में गैस हो तो उसके लिए फ़ायदा करता है, गैस का दर्द हो उसके लिए, पेट की गैस के लिए मैंने बताया ही, इन सभी के लिए फ़ायदा करता है। ठीक है दोस्त, चलिए अब आपको मैं बताता हूँ कि इसका प्रयोग कैसे करते हैं। ठीक है दोस्त, इसको देखिए खाली पेट सुबह एक गोली खाना होता है प्रतिदिन। ठीक है दोस्त, और मैं बताना चाहूँगा इस दवा का प्रयोग करने से पहले एक बार डॉक्टर से सलाह लेके ही इस दवा का प्रयोग करें, क्योंकि ये पेट में अल्सर वाली बात है, इसलिए मैं चाहूँगा डॉक्टर से सलाह लेके इस दवा का प्रयोग करें। ठीक है दोस्त, चलिए अब आपको बताते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है, जैसे दस्त, मतली, उल्टी, पेट दर्द, सिर दर्द, कमर दर्द, मुंह सूखना, लाल चकत्ते। चलिए दोस्त, बताना चाहूँगा yah jankari Offline और online के madhayam से बताई गई है। मेरे madhayam से बताए गए किसी भी दवा का प्रयोग करने से पहले एक बार डॉक्टर से सलाह लेके उस दवा का प्रयोग करिए। ठीक है दोस्त, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और अगर किसी भी दवा संबंधी जानकारी चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उसके बारे में वीडियो तुरंत लाऊंगा। ठीक है दोस्त, अभी के लिए tata, bye bye, take care.